हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Redmi 9i Sport में आप लोग कैसे slow charging problem को solve कर सकते हो। अगर आपके पास एक Redmi 9i Sport phone है, उसमें जो है बहुत ही slow charging देखने को मिल रहा है, तो इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन जो है मैं आप लोगों को आज बताऊंगा। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो slow charging problem को solve करने के लिए सबसे पहले यहाँ पर आप लोगों को क्या करना है गाइस, बैकग्राउंड में से जितने भी एप्लीकेशन आप लोगों का रन हो रहा है बैकग्राउंड में, उन सबको जो है आप लोगों को क्लियर कर देना है। तो मैं यहाँ पर बैकग्राउंड में बहुत सारे एप्लीकेशन चला रहा होगा इस आपको दिखाने के लिए। तो यहाँ पर देख सकते हैं बैकग्राउंड में अगर आपके फ़ोन में कुछ इस तरीके का बहुत सारे एप्लीकेशन रन हो रहा है, जैसे कि यहाँ पर आप लोगों का वेबसाइट हो गया, उसके बाद आप लोगों का गेम्स हो गया या म्यूज़िक वगैरह हो गया, वीडियोस हो गया, बहुत सारे अगर एप्लीकेशन रन हो रहा है तो उन सबको आप लोगों को क्लियर कर देना है, ठीक है गाइस। क्योंकि यहाँ पर अगर बैकग्राउंड में एप्लीकेशन रन हो रहेंगे तब भी जो है आप लोगों को slow charging problem देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर से इन सबको आप लोगों को क्लियर कर देना है। क्लियर करने के बाद आपका slow charging problem solve हो जाएगा। उसके बाद आप लोग क्या कर सकते हैं गाइस, उसके बाद यहाँ पर से ऊपर से आप लोगों को नीचे स्क्रॉल डाउन कर लेना है और यहाँ पर देख सकते हैं बहुत सारे ऑप्शन है, मोबाइल डाटा, वाईफाई, ब्लूटूथ, उसके बाद hotspot, near by share location, बहुत सारे ऑप्शन यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। अगर आपके फ़ोन में ये सब ऑप्शन ऑन है तो आपका slow charging problem देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप लोग ये ऑप्शन यूज़ नहीं कर रहे हो तो आप लोग इन ऑप्शन को जो है ऑफ करके रखो, ठीक है गाइस। तो ऑफ करने से क्या होगा गाइस, आपका slow charging problem solve हो जाएगा। ये सब ऑन रहने से भी आपको लोगों को slow charging problem देखने को मिलेगा, क्योंकि गाइस ये सब ऑन रहने से जो है यहाँ पर ये सब ऑटोमेटिकली जो है स्कैन करते रहते हैं। वाईफाई हो गया, ब्लूटूथ हो गया, ये सब स्कैन करते रहते हैं। तो स्कैन करने से क्या होगा गाइस, आपका ये चार्ज लेगा फ़ोन का, और आप लोग अगर चार्ज में लगा होते तो slow charging problem देखने को ज़रूर से मिल जाएगा। तो उन सबको ऑफ कर दो, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। उसके बाद क्या करना है गाइस, उसके बाद यहाँ पर से आप लोगों को प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है। प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद यहाँ पर ऊपर के साइड में आप लोग देख सकते हैं जीमेल का प्रोफाइल देखने को मिल जाएगा। तो इस जीमेल के प्रोफाइल पे आप लोगों को क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं नीचे के साइड में एक सेटिंग्स का ऑप्शन है, ये वाला ऑप्शन। तो इस सेटिंग्स के ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पर एक ऑप्शन होगा नेटवर्क प्रेफरेंस का। तो जब हम इस नेटवर्क प्रेफरेंस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर तीन ऑप्शन आ जाएंगे।
तो यहाँ पर से बीच वाला ऑप्शन आप लोग देख सकते हो ऑटो अपडेट ऐप्स, ठीक है गाइस। तो इस ऑटो अपडेट ऐप्स पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद फिर से यहाँ पर तीन ऑप्शन आ गया गाइस, देख सकते हैं। तो यहाँ पर से अगर आपके फ़ोन में इन दोनों ऑप्शन में सेट है आपका फ़ोन, मतलब ओवर एनी नेटवर्क्स और ओवर वाईफाई ओनली में, तो क्या होगा जब भी आपका फ़ोन नेटवर्क से कनेक्ट होगा, वाईफाई हो गया या आपका नेट हो गया, जब भी कनेक्ट होगा तो आपके फ़ोन में ऑटोमेटिकली एप्लीकेशन अपडेट होते रहेंगे। उससे भी जो है आप लोगों को slow charging problem देखने को मिलेगा। तो इस ऑप्शन को ऑफ़ करना है। ऑफ़ करने के लिए देख सकते हैं कि लास्ट वाला ऑप्शन है डोंट ऑटो अपडेट ऐप्स, इस पर क्लिक कर दीजिए और यहाँ पर ओके पे क्लिक कर दीजिए। अभी आप लोगों के फ़ोन में कोई भी एप्लीकेशन बैकग्राउंड में ऑटोमेटिकली अपडेट नहीं होंगे और आपका slow charging problem भी यहाँ पर सॉल्व हो जाएगा। उसके बाद आप लोगों को क्या करना है गाइस, अपने फ़ोन को एक बार अपडेट कर लेना है। यहाँ पर सेटिंग्स पे जाना है, नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा पासवर्ड्स एंड सिक्योरिटी का, इस पर क्लिक कर दीजिए। और यहाँ पर थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन कर लीजिए, एक ऑप्शन होगा गाइस प्राइवेसी का, देख सकते हैं वाला ऑप्शन, इस पर क्लिक कर दीजिए। और यहाँ पर फिर से एक ऑप्शन मिलेगा सिक्योरिटी अपडेट का, देख सकते हैं, इस पर क्लिक करते ही यहाँ पर आपको अपडेट का डाउनलोड का ऑप्शन आएगा, ठीक है। मेरा फ़ोन पहले से ही अपडेट है इसलिए यहाँ पर कोई भी डाउनलोड का ऑप्शन नहीं आ रहा है। और ऊपर लिखा हुआ है guys your system is up to date, मेरा फ़ोन पहले से ही अपडेट है। अगर आपके फ़ोन में अपडेट आया हुआ होगा तो यहाँ पर से आप लोग उसको डाउनलोड करके अपडेट कर सकते हो। अपडेट करने के बाद भी जो है आप लोगों को slow charging problem जो था वो सॉल्व हो सकता है। उसके बाद आप लोगों को क्या करना है गाइस, अपने चार्जर को चेक कर लेना है। अगर आपका फ़ोन का चार्जर ख़राब होगा तब भी जो है आप लोगों को slow charging problem देखने को मिल जाएगा। तो चार्जर ही प्रॉब्लम, मेन प्रॉब्लम है गाइस। बहुत सारे लोगों के चार्जर ख़राब होते हैं और कमेंट पे बताते हैं गाइस कि मेरा slow charging problem देखने को मिल रहा है, मैं क्या करूँ। तो आप लोगों का अगर चार्जर ख़राब होगा तो सेटिंग्स में से आप लोग जो भी कर लो आप लोगों को slow charging problem देखने को मिलेगा ही मिलेगा। तो अपने चार्जर को अच्छी तरीके से चेक कर लीजिए, अगर ख़राब है तो उसको चेंज कर लीजिए। तो ऐसे करके जो है आप लोग अपने फ़ोन में slow charging problem को सॉल्व कर सकते हो अपने Redmi 9i Sport phone में, ठीक है तो कैसा लगा आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।